Hey guys, this is Vishal and welcome to Tuesday Technical Talk. Tuesday Technical Talk में आपका स्वागत है और ये हमारा छठा साल है Tuesday Technical Talk लगातार करते हुए। बेसिक से लेके एडवांस से लेके लाइव मार्केट तक का डिस्कशन हमने बहुत सारे Tuesday Technical Talk में किया और आपका प्यार और आपके विशेज और आपके लाइक्स और कमेंट्स से बहुत बहुत आभारी है। राइट, तो चलिए शुरू करते हैं आज का अनोखा और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। मार्केट में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम या सबसे बड़ा जो डर है वो हमारा क्या डर है? लॉस का डर है, risk है। तो जैसे डायलॉग है risk है तो इश्क है, वो डायलॉग बाजी ठीक है, लेकिन हमको risk को बराबर से कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो मैं आपको एक risk का सिंपल कैलकुलेशन तो समझ में आता है, एक होता है ब्लाइंड risk, एक होता है कैलकुलेटेड risk. ब्लाइंड risk मतलब आपको कुछ भी नहीं आता है, आपने सीधा फ्यूचर ऑप्शन में बड़ी पोजीशन ले ली, मार्केट गैप डाउन खुला, काम खत्म। और कैलकुलेटेड risk है कि आपने रिस्क रिवॉर्ड को कैलकुलेट किया, आपने क्वांटिटी देखा, आपने टॉप डाउन अप्रोच किया और कैलकुलेटेड risk लिया। बट और एक पहलू है risk का, risk वर्सेस probability. चलिए देखते हैं ये एक अनोखा प्रेजेंटेशन और मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको इसमें सबसे बेस्ट क्या लगा। चलिए देखते हैं, risk है तो इश्क है। सो ऑल अबाउट risk. तो सबसे पहला जो स्लाइड है वही बहुत इंपॉर्टेंट है, विच इज दिस. अब ध्यान से देखो इसको, क्या बोलने की कोशिश कर रहा है। हाई probability लो risk, ठीक है, मतलब probability वहां पे पहुंचने का जल्दी है और आसान है और उसके साथ साथ risk भी कम है, तो ये सबसे बेस्ट हमारे लिए ऑप्शन हो गया। अब दूसरा देखोगे कि लो probability है, उतना बड़ा जंप मार नहीं पाओगे, लेकिन risk भी छोटा है। अब इसको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, छोटे ट्रेड्स करने चाहिए। एक है कि हाई probability है, मतलब आराम से जंप कर लोगे, लेकिन risk भी हाई है और यहीं पे हम गलती करते हैं। और सबसे लास्ट वाला जो है लो probability, मतलब जंप मारना मुश्किल है और ऊपर से हाई risk भी है। अब ऐसे ट्रेड तो बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना चाहिए, राइट। सो अब आप कभी भी देखोगे अपने ट्रेड्स को तो पहले ये सोचो कि इसमें risk कितना है और probability कितना है। हमेशा खाली risk देख के काम नहीं करना है, probability भी देखनी है, रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी देखना है कि क्या मैं इसमें अच्छा पैसा बना पाऊंगा, राइट, क्या इसकी probability कितनी है। जैसे हमारी जीएफएस स्ट्रेटजी है वो सबसे लो risk है और हाई probability है और उसमें आसानी से हम पैसा बना सकते हैं क्योंकि सिंपल है। देखो जैसे अभी लास्ट कुछ हफ्तों में ही देखोगे बीईएल का, ये हमने सब सारे डिस्कस भी किया है Tuesday Technical Talk में, एकदम मंथली वीकली, मतलब 60 60 40, एक छोटा सा कैंडल बनता है, उसके ऊपर कंफर्मेशन होता है, तो risk छोटा है, probability हाई है क्योंकि वीकली बुलिश है, मंथली बुलिश है, सेक्टर भी बुलिश है, तो ये लो रिस्क हाई probability हो गया। फिर अभी recently last week, last to last week हमने डिस्कस किया था बॉश, पहला GFS monthly weekly cup pattern, और वो 28,500 के नजदीक था, आज 32,000 हो गया, सीधा ऊपर 60 तक गया, फिर वापस रिट्रेस हुआ और आज, आज तो उसने नया हाई भी बनाया 32,000 के ऊपर। So this is called low risk high probability. यही ट्रेड्स अगर मेरे पास अगर ऑप्शन है तो मैं खाली यही ट्रेड करूं, मैं और क्यों ट्रेड करूं कुछ, right. Cummins India advance GFS 60 60 60, एकदम सिंपल ट्रेड, एक कैंडल का स्टॉप लॉस, सामने पोटेंशियल एकदम बहुत बड़ा पोटेंशियल प्लस probability भी हाई है। तो ये हो गए हमारे लो रिस्क और हाई probability वाले ट्रेड्स। अभी अभी रिसेंटली नैलको सिंपल लास्ट चार दिन पहले, तीन दिन पहले, और आपको ये सिंपल ट्रेड 60 60 40 पे कंफर्म करने को मिलता है। अब जाते हैं लो probability, मतलब ये ट्रेड होने का probability कम है और रिस्क में रिस्क, लेकिन रिस्क कम है। तो हमको कभी कभी वो टाइम पास ट्रेड करते हैं ना, वो बोलता है कि चलना करते हैं, रिस्क तो छोटा है ना, बट probability भी कम है ना, तो क्यों करना है, टाइम वेस्ट होता है, पैसा जाता है, राइट। समझो ये ब्रेकआउट ट्रेडिंग, ये सब छोटे छोटे रेक्टेंगल्स है डेली पे, इंट्राडे पे, चार्ट पे। इसमें probability मतलब रिवॉर्ड कितना है, बहुत छोटा है, मतलब जो ट्रायंगल रेक्टेंगल, अगर कोई दो साल का रेक्टेंगल है, कभी छह साल का रेक्टेंगल है या ट्रायंगल कप पैटर्न है तो बराबर है। लेकिन इसमें क्योंकि ये ब्रेक ब्रेकआउट ट्रेडिंग है, ब्रेकआउट ऊपर या नीचे, तो चांसेस भी आ, कम है और इसका risk-reward ratio भी कम है। So this are all simple trades, but if you see breakout होता है, फिर नीचे आता है, फिर वापस ऊपर नीचे, चॉप ऊपर नीचे। इसमें ना तो हमने RSI यूज किया, ना हमने कैंडलस्टिक यूज किया, सॉरी ना हमने वॉल्यूम यूज किया, ना टॉप डाउन अप्रोच यूज किया। तो ये low risk low probability trades हो गए हमारे लिए। अब जाते हैं तीसरा वाला, हाई probability, मतलब आसानी से क्रॉस कर लोगे लेकिन रिस्क भी हाई है और यहाँ पे बहुत डेंजर हो सकता है क्योंकि आपको लगता है ये तो हो ही जाएगा। और उसमें सबसे बड़ा जो लोग ज्यादातर रिटेल ट्रेडर्स करते हैं वो ऑप्शन राइटिंग। ऑप्शन राइटिंग, अरे इतना दूर तो जाएगा ही नहीं, कॉल राइट करके रखा, पुट राइट करके रखा, और एक ऐसा भले 11-12 महीने तक आप पैसा बना रहे हो, लेकिन एक ऐसा दिन आता है जिस दिन वो वन साइड ऊपर या नीचे लेके जाता है नॉन स्टॉप, और उसमें हमारा पूरा अकाउंट साफ हो सकता है, राइट। और ऐसा होता है तो वो एक आदत पड़ जाती है, चलो दूर दूर के कॉल पुट राइट करते जाओ, राइट करते जाओ, राइट करते जाओ। स्ट्रैटेजी से किया, RSI से किया, एडीएक्स से किया तो समझ में आता है, लेकिन ब्लाइंडली किया, आपको लगता है ठीक है ना, इतना दूर निफ्टी जाएगा ही नहीं, कॉल पुट राइट करके छोड़ देते। बट वो एक दिन आता है जब वो 500 पॉइंट निफ्टी ऊपर नीचे होता है या बैंक निफ्टी 2000 पॉइंट होता है, उस टाइम पे हमारा जो सारा कमाया हुआ है एक साल का, दो साल का, कभी-कभी पांच साल का भी निकल सकता है। So this is where high probability high risk वाला ऑप्शन हो गया। अब दूसरा है, ये बिल्कुल ट्रेड्स तो बिल्कुल समझ में ही नहीं आता है कि करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि probability भी लो है, रिस्क भी हाई है। तो अभी हमको समझ में आ गया कि भाई ये ऐसे ट्रेड्स तो लेने ही नहीं। जो एकदम हाई ब्रेकआउट पे हाई वॉलेटिलिटी है, जैसे अभी रिसेंटली हो रहा है, मार्केट नया हाई नया लो नया लो, मतलब चॉपी मार्केट हो रहा है, उसमें अगर ट्रेड लेने गए, अब ये ये क्यों मैंने यहाँ पे रखा है? क्योंकि अगर आप जब इसको अच्छे से देखते हो तो आपको समझ में आएगा कि नीचे से ऑलरेडी काफी चल गया है, उसके बाद उसका ब्रेकआउट हो रहा है। तो कोई चीज अगर चली हुई है और उसमें से अगर हम बाद में ब्रेकआउट में लेते हैं तो it doesn't work that way, it doesn't make sense. Breakout कब होना चाहिए? जब वो साइडवेज कंसोलिडेशन से बाहर निकलता है तो हमको सही मौका मिलता है। तो ये हाई रिस्क हाई probability, जो मतलब हाई रिस्क और लो probability है, राइट। और इसमें भी अगर हमने टॉप डाउन अप्रोच नहीं यूज किया, जैसे फॉर एग्जांपल ये सेक्टर चल ही नहीं रहा है और इसमें हमने एक तो नीचे से ऑलरेडी चल रहा है, उसके बाद ब्रेकआउट देखो कितनी बार ऊपर जाके फेल हो रहा है, कितनी बार ऊपर जाके फेल हो रहा है। सो, ये सारी चीजें आपको समझने में इंपॉर्टेंट है कि हमको क्या ट्रेडिंग, कौन सा रिस्क लेना है, probability क्या है, कौन सा रिस्क लेना है, probability क्या है। चलिए देखते हैं आज के मार्केट में। अगर पहले एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं ये चारों चीज, आप ध्यान से समझ लो, चाहिए तो इसका स्नैपशॉट ले लो। और एक अनोखा पर्सपेक्टिव है रिस्क के बारे में, क्योंकि खाली रिस्क देख के काम नहीं करना है, probability भी देखना है, और सामने मैं तो बोलूंगा कि risk-reward ratio भी देखना है कि रिवॉर्ड कितना है, राइट। सो सबसे पहला जो है वो सबसे आसान है। अगर आप आराम से काम करोगे, ध्यान से वेट करके, मतलब जैसे बोलता हूँ ना लेस इज मोर, जब भी लो रिस्क होगा और हाई probability होगा तब मैं ट्रेड करूंगा, तो आपके आधे से ज्यादा ट्रेड तो बच जाएंगे। पहली कैटेगरी वाला ही ट्रेड लेना है मेरे को अगर, तो मैं क्यों दूसरी तीसरी चौथी कैटेगरी यूज ही करूं, समझ में आ रहा है? So that is my appeal to you always, और स्पेशली अगर आप बिगिनर हो, स्पेशली आप नए हो, तो आपको लो रिस्क पे ही और हाई probability पे ही काम करना है। चलिए आज के देखते हैं कि सिंपल ट्रेड्स आज के मार्केट में। बाय द वे आपको बता दूं कि हमारे दो इवेंट्स हो रहे हैं बैक टू बैक, और वो आपको पता ही होगा यूट्यूब चैनल पे एक मनी चैलेंज हो रहा है इलेक्शन एडिशन 25 तारीख को, और 25 से लेके इकतीस, सात दिन का चैलेंज है। और एक दूसरा 1 से लेके 5 जून को 5 दिन का स्टार्ट अर्ली फिनिश रिच, ये टीनेजर्स के लिए प्रोग्राम है। इसमें ट्रेडिंग स्टॉक मार्केट नहीं है, इसमें overall mindset development, business ideas, influencer activity, communication habits और आर्ट ऑफ लिविंग का कोर्स भी है। सो ये नॉन स्टॉप 12 दिन है। अगर आपके घर में टीनेजर्स भी है और बड़े भी है तो दोनों प्रोग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो। So let's go back to what I was talking about is the market, right? So अगर मैं आपको आज कुछ सिंपल चीजें बताऊं, जैसे हमने हमने देखा कि जीएफएस स्ट्रैटेजी चलती है, जो ये हमने डिस्कस भी किया था मास्टरमाइंड में। आज का जीएफएस में uh, सबसे पहले देखते हैं top monthly chart Tata power का। Tata Power एकदम स्ट्रॉन्ग 60 के ऊपर मंथली चार्ट, वीकली चार्ट 60 के ऊपर, moving average support, PRD 60 support on weekly chart और और मूविंग एवरेज भी सपोर्ट, और सब एक साथ आ रहा है। और डेली चार्ट पे परफेक्ट 40 और वहां पे हैमर, अब आज आपको क्या करना था, आज सुबह ओपन लो सेम दो सौ पन-, चार सौ पंद्रह नब्बे रुपए फ्यूचर का चार्ट है, ये हो गया low risk high probability trade. Risk कितना था पहले तो जीएफएस है, तो आज तो ओपन लो के स्टॉप लॉस पे ही दो रुपए के स्टॉप लॉस पे हो जाता था, नहीं तो शैडो का स्टॉप लॉस भी रख सकते थे कि अगर 40 के नीचे गया तो, क्लोजिंग के नीचे गया तो। और यहाँ से पोटेंशियल क्या हो गया, ये वापस 60 तक जा सकता है, राइट। अगर मैं इसका मिनिमम टारगेट भी पकड़ूं तो 61% रिट्रेसमेंट पे जा सकता है, तो वो कम्स टू अराउंड 440। अब 434 तो आज ही हो गया, एक ही दिन में वो 415 वाला 35 हो गया। तो this, this is called as low risk high probability trade. यही ट्रेड हमने जीएफएस के टाइम पे लास्ट अभी सैटरडे को मैंने वीकली मार्केट अपडेट रिलीज किया था, उसमें ये डिस्कस भी हुआ था। तो अगर आप खाली Tuesday Technical Talk टेक्निकल्स के लिए, weekly market update stock selection के लिए और PRO TRADER TALK mindset के लिए, तीनों अगर रेगुलरली देखते जाओगे तो आप एज गुड एज हमारा 1 ईयर प्रोग्राम ही कर रहे हो फ्री में, राइट। बट अगेन एक ही चीज है, वन कोच वन अप्रोच। अगर आप इधर उधर सब उधर ये भी वीडियो देखोगे, उधर भी देखोगे, उसका भी देखोगे, इसका भी देखोगे, तो पूरा कंफ्यूज हो जाओगे। किसी एक को फॉलो करो और पूरी तरह से फॉलो करो तो आपको और समझ में आएगा अच्छे से, सिंपल है। जैसे समझो अभी Sun Pharma, आ, उसका भी हमने डिस्कशन किया था, वो भी मंथली चार्ट से देखते 60 के ऊपर, वीकली चार्ट 60 के ऊपर, 60 सपोर्ट, मूविंग एवरेज सपोर्ट, 3-4 डोजी और अभी ग्रीन कैंडल, और डेली चार्ट कल से ग्रीन चार्ट और मूविंग एवरेज के ऊपर जाने लगा है, 40 पे support. The simple GFS trade, no brainer trade. Sector भी ठीक ठाक है और जीएफएस स्ट्रेटजी भी है, मंथली चार्ट बुलिश है, वीकली चार्ट बुलिश है, और क्या चाहिए। दूसरा, आज मार्केट अगर देखो लास्ट 2-3 दिन से हमने ये बात, ये भी बात की थी लास्ट वाले सेशन में जब मैंने वर्ल्ड मार्केट का कंपैरिजन किया था कि वर्ल्ड मार्केट सारे ठीक ठाक है, तो हमारा मार्केट 40 पे आके रुका था निफ्टी पे, तो कल थोड़ा नीचे जाके फिर से बाउंस और आज और ऊपर 40 पे सपोर्ट लिया, चैनल पे सपोर्ट लिया। बैंक निफ्टी भी सेम 40 पे सपोर्ट लिया, चैनल पे सपोर्ट लिया। जैसे हमेशा बोलता हूँ ना, resistance is a resistance till it is not broken, वैसे ही a support is a support till it does not get closing basis पे ब्रेक होता है, till it does not close below that support, right. तो ये सिंपल अगर आप चैनल ड्रॉ करते हो यहाँ पे, ना तो क्लोजिंग बेसिस पे इसने अपने आप को तोड़ा, ना 40 को तोड़ा, तो इट बाउंस बैक ऑलमोस्ट नीचे से 700-800 पॉइंट नीचे से ये बढ़ गया। And then you see the simple channel. Simple चीजें मार्केट में चलती है और कुछ करने की जरूरत नहीं है, और बस रिस्क रिवॉर्ड को कंट्रोल में रखो, probability देखो और less is more, right. So I hope you enjoyed this video. I thoroughly enjoyed doing this particular series called Tuesday Technical Talk, जो मैं इतने सालों से कर रहा हूँ, और बहुत जल्द हम मिलियन पे पहुंचेंगे आपकी दुआ, आपकी विशेष, आपके सब्सक्राइब की वजह से। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, हमें मिलियन तक पहुंचाने में हेल्प करे। मिलियन पहुंचते ही हम एक बहुत बड़ी फ्री ट्रेनिंग करेंगे ऑप्शंस के ऊपर, इंट्राडे के ऊपर और ऑफकोर्स Swing trading के ऊपर, जो हमारी स्पेशलिटी है। Thank you so much. आप बताइए अब आप रिस्क नंबर वन वाला ट्रेड लोगे, दो वाला लोगे, तीन वाला लोगे या चार वाला लोगे? Low risk high probability is the trade you need to take. Thank you so much. Good luck and good trading.